Hello students and welcome back to our channel Siraj Shaikh D study. आज टैक्सेशन का लेक्चर नंबर थ्री है जिसमें हम कवर करने वाले नए topic that is time of supply. तो स्टार्ट करेंगे आज का क्लास। स्टार्ट करते हैं नया topic time of supply. In the first two lectures मैंने आपको थियरी पार्ट एक्सप्लेन कर दिया था। अब से बीच के और बहुत सारे लेसन्स है, जैसे अगर आप इंडेक्स पेज देखोगे तो इसके अंदर आपको सेकेंड लेसन दिख रहा है, वो है डेफिनेशन, करेक्ट? आपके पास इंडेक्स रहेगा। तो पहला था इंट्रोडक्शन जो मैंने आपको दिया, उसके बाद है definition, scope of supply, levy and collection of taxation, composition levy, exemption for tax, यहां तक के जो टॉपिक्स है ये सब मैंने अभी स्किप किया है। इसमें भी थियरी पार्ट है, इसके लिए मैंने इसको स्किप किया है। कुछ कुछ पॉइंट्स इसके हैं जो इंपॉर्टेंट है वो आई विल बी एक्सप्लेनिंग। ऐसा नहीं बोल रहा कि मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, बट मैंने स्टार्ट किया हूँ सीधा lesson number seven, that is time of supply, place of supply, value of supply, input tax credit. ये सब जो लेसन है ये पूरा प्रैक्टिकल लेसन है, बट ये प्रैक्टिकल करने के लिए थोड़ा सा थियरी एक्सप्लेनेशन नेसेसरी है, बराबर है। मतलब Time of Supply जो आज लेसन अपन स्टार्ट करने जा रहे हैं, नाम से पता चल रहा है टाइम मतलब तारीख, समय नहीं। टाइम मतलब यहाँ पे समय नहीं, घड़ी बारह बजे सप्लाई किया, एक बजे सप्लाई किया, ये Time of Supply नहीं है। वो कौन से तारीख को सप्लाई हुआ है, समझ में आ रहा है? तो सर हाँ इस तारीख को सप्लाई किया है, नहीं, supply, time of supply that doesn't mean कि आपने goods बेचा है या goods खरीदा है। इसके अंदर बहुत सारी चीजें होती है, that is you have to understand कि Time of Supply में क्या-क्या चीजें होती है। तो Time of Supply की अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पे दो चीजें। सबसे पहला, क्या वो सप्लाई ऑफ goods है, क्या वो सप्लाई ऑफ सर्विस है। ट्वेल्व एंड थर्टीन, हाँ उधर goods goods है, बट वहां पे time of supply of service रहेगा जहां तक मुझे मालूम है। आपके हिसाब से क्या है? अच्छा ये बुक में भी वही है, सर्विस ही है, तो होता है टाइपिंग मिस्टेक कभी-कभी इंसान से, इट्स ओके। तो यहाँ पे time of supply of goods section twelve and आपके TXTBOOK में रहेगा time of supply of service section thirteen, ठीक है। मतलब Time of Supply में दो चीज होगा, एक होगा goods और एक होगा सर्विस। अब goods के अंदर बात करेंगे चार चीजें, सर्विस की बात करेंगे चार चीजें। मतलब जो बोल रहा हूं जरा ध्यान से सुनो। Time of supply of goods आ सकता है, time of supply of service. आपको क्वेश्चन में goods से रिलेटेड क्वेश्चन आएगा, सर्विस से रिलेटेड आएगा। तो goods के अंदर भी चार कैटेगरी, सर्विस के अंदर भी चार कैटेगरी, जिसमें सबसे पहला कैटेगरी है time of supply under forward charges. अब ये फॉरवर्ड चार्जेस का आता है, जब मैं कोई goods सप्लाई करता हूं तो मुझे टैक्स लेना पड़ता है, मैंने टैक्स कलेक्ट किया, उसे फॉरवर्ड चार्जेस कहते हैं। फॉरवर्ड चार्जेस का मतलब क्या होता है, ये चार्जेस को मेरे को फॉरवर्ड करना है, किसको, बैंक को। अरे हाँ, समझ में आया? मतलब क्या है कि मैंने गुड्स सप्लाई कर दिया, सामने वाले से टैक्स कलेक्ट कर लिया, अभी टैक्स मेरा तो नहीं है, मुझे फॉरवर्ड करने का है, किसको, गवर्नमेंट को। तो ऐसे सिचुएशन में कौन सा तारीख Time of Supply बनेगा वो सीखेंगे, क्योंकि मैंने गुड्स दिया तो बंदे ने कंज्यूम किया, मैंने 10 तारीख को गुड्स दिया, टैक्स कलेक्ट कर लिया 10 तारीख को, लेकिन मैंने गवर्नमेंट को 12 तारीख को दिया। तो ऐसे सिचुएशन में what is the time of supply, पहला कैटेगरी। बात समझ में आया? दूसरा है time of supply under reverse charges. Reverse में क्या रहेगा, फॉरवर्ड में क्या हुआ, अपना अपने को फॉरवर्ड किया, रिवर्स में हमको बेनिफिट कब मिल रहा है, समझ में आया? फिर है time of supply voucher exchangeable of goods. Voucher exchangeable goods मतलब मेरा डीलिंग जो हो रहा है वो किस में हो रहा है, गुड्स एक्सचेंज और इसमें, भाई मैंने इससे गुड्स लिया, ये गुड्स दिया, ये गुड्स लिया, तो हमारे बीच में भी जो गुड्स का एक्सचेंज हुआ उसमें कहीं ना कहीं GST आने वाला है, तो वो GST के अंदर Time of Supply क्या है वो आपको समझना है। Clear? And the last one is supply of और रेसिडुअल केसेस। रेसिडुअल मतलब रेयर केसेस के अंदर आपको Time of Supply कैसे आने वाला वो पढ़ने वाला। ये चार कैटेगरीज है जिसमें Time of Supply डिसाइड होगा। Same goes with services also. Time of supply under forward charge, reverse charge, time of supply under exchangeable of services and supply for residual cases. यहाँ पे गुड्स है, वहां पे services है। ये चार कैटेगरीज याद रखना है, फॉरवर्ड चार्ज, Reverse Charge, उसके बाद exchange for goods and residual cases. ये चार चीजें। Time of supply for goods under forward charge, reverse charge, exchange of goods and residual case. Same time of supply for forward service, reverse services, उसके बाद exchangeable services and residual cases. चार कैटेगरी समझ में आ गया? चलिए ठीक है, जिसमें सबसे पहला मैं पढ़ने वाला हूं date of issuance of invoice, कि कौन से तारीख को आप invoice इशू कर रहे हो, ऐसे केस में Time of Supply क्या होने वाला है। Invoice मतलब, invoice मतलब बिल, invoice का मतलब बिल। भाई मैंने इसको बिल इशू कर दिया, अब जब बिल इशू किया है तो उसमें भी कैटेगरी ही देखना पड़ेगा कि वो फॉरवर्ड चार्ज वाला है, Reverse Charge वाला है, एक्सचेंजेबल वाला है, रेसिडुअल कौन से कैटेगरी का है, मतलब नॉर्मल सप्लाई है क्या फिर वो फॉरवर्ड चार्ज वाला है, एंड सो ऑन। एंड ऐसे केस में हमको डिसाइड करना है कि डेट ऑफ सप्लाई यानी कि date of issue of invoice के टाइम पे Time of Supply क्या होने वाला है। देखो यहाँ पे तीन चीजें, normal supply, continuous supply, goods send on approval basis. Approval basis मतलब एक्सचेंज वाला हुआ कैटेगरी, रेसिडुअल इसके लिए नहीं दिया है, कंटिन्यूअस सप्लाई दिया हुआ है, नॉर्मल सप्लाई दिया हुआ है, तीन कैटेगरीज दिए। Date of issue of invoice normal supply के लिए, date of issue of invoice continuous supply के लिए, date of issue of invoice goods send on approval basis के लिए।
दिमाग में बैठ रहा है क्या?
हाँ सर।
पक्का बैठ रहा है? मैं क्या बोल रहा हूँ? इल्ले कैलकुलेशन है ये क्या कि भाई मुझे Time of Supply सीखना है, और Time of Supply सीखने के लिए संध्या हमको समझना पड़ेगा कि हम कौन से टाइप के सम्स कर रहे हैं, तो हम टाइम उसका डिसाइड है।
नहीं।
देखो हर एक कैटेगरी का अलग-अलग Time of Supply है। एक फॉरवर्ड के लिए 3 डेट्स रहेंगे, 2 डेट्स रहेंगे, उसमें से एक डेट अपने को सिलेक्ट करने का कि भाई इस तारीख को गवर्नमेंट को सामान बेचा, इस तारीख को गवर्नमेंट, अब 2 डेट हो गए। Invoice मैंने बना दिया, फॉर एग्जाम्पल मैंने आज invoice बनाया, तो invoice बना उस दिन मैंने टैक्स ले लिया रहेगा, लेकिन मैंने गवर्नमेंट को दो तारीख, दो दिन के बाद भर दिया, बराबर है। तो ऐसे केस में what is Time of Supply, ऐसे 2 डेट, किसी किसी में 3 डेट आएगा, किसी में 4 डेट आएगा, तो अपने को उन चारों में से कौन सा अपने लिए इंपॉर्टेंट है वो अपने को इस टाइप के सम्स में लिखना है कि भाई हाँ ये तारीख को Time of Supply, ये तारीख को मेरा Time of Supply, ये तारीख को मेरा Time of Supply, ऐसे अलग-अलग केसेस है। उसी को मैं अभी अब एक्सप्लेन कर रहा हूँ, जिसमें सबसे पहला कैटेगरी मैंने लिया है date of issue of invoice. अब date of issue of invoice मेरा Time of Supply कौन से कैटेगरी के लिए बनता है, मतलब मैंने जिस दिन बिल इशू किया है वो मेरा Time of Supply बन सकता है, एक नॉर्मल सप्लाई की कैटेगरी में, कंटिन्यूस सप्लाई की कैटेगरी में, या तो फिर एक्सचेंजेबल गुड्स के अंदर, मतलब दैट इज अप्रूवल बेसिस के ऊपर। अभी बैठा दिमाग में क्या बोल रहा हूं, मैं बोल रहा हूं date of invoice will be my Time of Supply, date of issue of invoice will be my Time of Supply in this 3 categories में कब होगा? तो सबसे पहले नॉर्मल की बात कर रहा हूं। नॉर्मल सप्लाई में इन्वॉल्व मूवमेंट ऑफ गुड्स, अब मेरे गुड्स का मूवमेंट इन्वॉल्व हुआ तो जिस दिन मैंने बिल बनाया वो मेरा Time of Supply है। समझा? मतलब मेरे इधर से गुड्स चला गया, मूवमेंट हो रहा है गुड्स का एक प्लेस से दूसरे प्लेस पे, एक पर्सन से दूसरे प्लेस में, अगर गुड्स का मूवमेंट इन्वॉल्व हो रहा है उसमें हमको कैसे, अरे क्वेश्चन में दिया रहेगा, आप इतना दिमाग में लोड मत लो, क्वेश्चन इज क्वाइट सिंपल, आएगा आज करने वाले अपन थोड़ा क्वेश्चन भी। तो मैं ये बता रहा हूं कि अगर उसमें मूवमेंट ऑफ गुड्स इन्वॉल्व है तो ऐसे कैटेगरी के लिए date of invoice will be my Time of Supply. मतलब जहां पे गुड्स का मूवमेंट होगा उसमें Time of Supply क्या रहेगा, हमेशा date of issue of invoice. समझा? सेकेंड है बिफोर और at a time of delivery of goods और मेकिंग अवेलेबल टू द रेसिपिएंट। मतलब सेकेंड कैटेगरी नॉर्मल सप्लाई में या तो मूवमेंट ऑफ गुड्स है तो date of issue of invoice, या तो फिर बिफोर और at the time of delivery of goods. जैसे अमेजॉन, मैंने ऑर्डर किया 1 तारीख को, गुड्स आया 3 तारीख को, तो बिल कब मिला मुझे? 3 तारीख को ही मिलेगा ना। तो बिफोर और at the time of delivery of goods.
of making available to the recipient. तो वो मेरा क्या बन जाएगा, Time of Supply. बैठा दिमाग में, नॉर्मल में दो चीज, या तो मूवमेंट इन्वॉल्व हो गया offline business, online business, simple भाषा में ये समझ में आया? हाँ जी। सेकेंड आ जाते हैं कंटिन्यूस सप्लाई में। कंटिन्यूस सप्लाई में चैताली अपने को क्या रखना है, बिफोर और at a time of issue एवं स्टेटमेंट ऑफ अकाउंट। म्हणजे काय माहिती नाही सर, काय असतं कंटिन्यूस सप्लाई माहिती नाही सर, आमच्या डोक्यामध्ये काय बसलंच नाही. बसलं आहे का? किसका आठवण है? आठवण नहीं तो फिर इधर देखने का। कंटिन्यूस सप्लाई का मतलब है where successive statement of account और सक्सेसिव पेमेंट्स आर इन्वॉल्व। म्हणजे इधर तर payment के बारे में रिलेटेड कुछ बोलना चाह रहा है। यहाँ पे goods का मूवमेंट था और यहाँ पे पैसे से रिलेटेड बात चल रहा है। कंटिन्यूस सप्लाई में किसकी बात चल रही है? पैसे की बात चल रही है। नॉर्मल सप्लाई में किसकी बात चल रही है? Goods की मूवमेंट की बात चल रही है। दोनों का फर्क समझ में आया? यहाँ पे इन्वॉल्व मूवमेंट ऑफ goods था, date of issue of invoice. यहाँ पे जिस दिन आपको goods मिलने वाला है या रेसिपिएंट को मिलने वाला है ऑन डेट ऑफ बिफोर डेट, उसी दिन मेरा Time of Supply बन गया। कंटिन्यूस payment के अंदर उसने बोला है where successive statement of account और सक्सेसिव पेमेंट्स आर इन्वॉल्व। मतलब या तो मेरे अकाउंट में पैसा आया या तो मैंने अकाउंट पर payment किया है, तो दोनों का जो तारीख रहेगा वो मेरा क्या बन जाएगा, Time of Supply. जिसमें सबसे पहला दिया है बिफोर और at the time of issue of statement of the account. Online payment किया मैंने, ऑर्डर किया मैंने, payment कर दिया, या तो फिर जिस दिन आया उस दिन payment किया, कैश ऑन डिलीवरी, तो उसका डिटेल तो मिलेगा ना मुझे। तो इसने बोला है कि अगर कंटिन्यूस सप्लाई किया तो बिफोर और at a time of issuance of statement of account, जिस तारीख को आपके अकाउंट में से पैसा डिडक्ट हुआ है वही आपका Time of Supply बन जाएगा। सेकेंड कैटेगरी में before at a time of recipient of such successive payment. देखो दोनों में फर्क क्या है, बिफोर और at a time of issuance of statement of account and before at the recipient of such successive payment. मतलब या तो जिस दिन इशू हो गया है payment उस दिन, या तो जिस दिन रेसिपिएंट ने आपको payment किया है उस दिन, दोनों के अंदर वही है। मैंने दोनों एक साथ बताया था, before at a time of issuance of statement of account, अपने अकाउंट में जिस दिन आया है payment या जिस दिन payment गया है वो, या तो जिस दिन रेसिपिएंट ने उसका payment का डिटेल्स दिया है वो। क्लियर हो गया? दोनों का पॉइंट ऑफ व्यू होता है, बायर सेलर दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से ही है। तो इसने रेसिपिएंट के बारे में बोला और एक दिन इशुएंस ऑफ स्टेटमेंट के बारे में बोला। क्लियर हो गया? The last one is approval basis पे, वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान देना, रेयर सम्स आएंगे बट है। Goods send on approval basis. What is approval basis? भाई मैंने goods लिया, चेक किया, मजा नहीं आया, रिटर्न कर दिया।
गुड्स लिया, हाँ मजा आया, यूज कर लिया। तो ऐसे सिचुएशन में हमारा जो Time of Supply थोड़ा सा फ्लक्चुएट हो जाता है। भाई मैंने एक जीन्स ऑर्डर किया, एक दिन देखा नहीं मजा नहीं आया, रिटर्न कर दिया, तो क्या वो गुड्स मेरा हुआ? तो मेरे लिए GST एप्लीकेबल है? नहीं ना। बात समझ में आ रहा है? तो ऐसे सिचुएशन में दिया है earlier of the following date, date of issue of invoice के अंदर ये चीज होगा, before at a time of supply और, अ, 2.6 मंथ नहीं, 6 मंथ्स रहेगा यहाँ पे, ठीक है, दो बार टू टू हो गया वो, 6 months from the date of removal, बराबर है। मतलब इन दोनों में whichever is earlier will be my time of supply, या तो before at a time of supply मतलब जिस दिन दिया वो, या तो फिर 6 महीना from the removal of goods. दिमाग में बैठा, वापस चाहिए तो एक बार समझ लो ओवरव्यू खाली। इश्यू ऑफ invoice में normal supply, continuous supply, approval basis. Normal supply में मूवमेंट ऑफ गुड्स होगा बिफोर और at a time of available of the good, recipient के पास जिस दिन होगा उस दिन। कंटिन्यूस सप्लाई में जिस दिन payment इशू हुआ उस दिन, या तो जिस दिन रेसिपिएंट ने payment किया उस दिन। समझ में आया? अप्रूवल बेसिस में Time of Supply जिस दिन है वो, या तो 6 महीने के रिमूवल ऑफ गुड्स में, रिमूवल ऑफ गुड्स के। याद रहेगा पॉइंट। देखो मैं अभी इसलिए बोल रहा हूँ बिकॉज एग्जाम में ये चीज नहीं दिया जाएगा। एग्जाम में तारीख देंगे, date of issue of invoice, date of supply, date of recipient, date bank, ये डेट दिया रहेगा। तब आपको समझना है, तब आपको समझना है कि कौन से डेट को लिया जाएगा। समझा? ये पहला कंसेप्ट बैठा, सिर्फ 3 कंसेप्ट है वो एक्सप्लेन करूंगा, then will start with the sum. पहला है date of issue of invoice, clear है। सेकेंड है time of supply of goods, very important, time of supply of goods, वो इश्यू ऑफ invoice था, अब time of supply goods under section 12 sub section 2 and 31(1। क्या दिया है? Supply involve movement of goods, ये कहीं तो पढ़ा है आपने अभी, involve movement of goods, normal supply, उस केस में Time of Supply क्या होगा? तो अगर हमारा गुड्स मूवमेंट में इन्वॉल्व है, यस या नो, मतलब गुड्स में मूवमेंट इन्वॉल्व है या नहीं है। अगर गुड्स में मूवमेंट इन्वॉल्व है तो time of supply will be equivalent to invoice issue before at a time of removal of goods supply to the recipient. अभी हमने क्या पढ़ा, वही पढ़ा था ना। नॉर्मल में क्या आएगा, डेट ऑफ invoice. नॉर्मल मैंने क्या बताया था, डेट ऑफ invoice. तो उसने बोला Time of Supply क्या है, invoice issued बिफोर और at a time of removal of goods. जिस दिन मैंने गुड्स दिया है उस दिन मैंने बिल बनाया, या तो उसके पहले मैंने बिल बना दिया, तो जिस तारीख को मैंने बिल बनाया है वही मेरा क्या बन जाएगा, Time of Supply बन जाएगा। इन्वॉल्व मूवमेंट ऑफ गुड्स में जिस तारीख को बिल बनता है वही मेरा क्या बन जाता है, time of supply. Movement of goods नहीं है तो इस केस में दो अप्रूवल बेसिस वाला हो गया ये। तो इस केस में डिलीवरी ऑफ गुड्स और making goods available to the recipient, section 31(1। समझ में आ गया? नहीं? यहाँ दो चीजें खाली, involve movement of goods, not involve movement. Goods का मूवमेंट है, इशू ऑफ invoice, सिंपल भाषा में वही याद है। इन्वॉल्व मूवमेंट ऑफ नहीं है तो जिस दिन goods मिलने वाला है, date of goods, delivery of goods, या तो फिर making goods available to the recipient, मैं हाँ इस तारीख को मैं तेरे को goods दे दूंगा, उस दिन बिल बनाऊंगा। बात समझा? हाँ जी, मतलब इधर goods का इन्वॉल्वमेंट नहीं, खाली बातचीत चल रही है, जिस दिन goods मिलेगा उस दिन मैं बनाऊंगा बिल और वही मेरा Time of Supply बनेगा। तो Time of Supply में सिंपल भाषा में केशव क्या याद रखने का कि भाई अगर मूवमेंट ऑफ goods है तो जिस दिन बिल बनेगा वही मेरा Time of Supply होएगा। अभी समझा? चलिए आ जाते हैं सम की तरफ। क्वेश्चन है अपने पास, TXTBOOK मिल जाएगा तो बहुत बेहतरीन हो जाएगा। चलिए चलिए बढ़िया है। आप क्वेश्चन की तरफ जाएंगे। कौन सा क्वेश्चन दिया है? ओके ठीक है। TXTBOOK में पेज नंबर 149 में अ, मनन प्रकाशन की TXTBOOK नया सिलेबस का बुक रेफर करने का तो आपको ये क्वेश्चंस मिलेंगे। ठीक है, क्वेश्चन दिया है mister X is, uh, mister X in Gujarat gets an order from Mister Y in West Bengal on 18 March 2022 for supply of refrigerator. ध्यान से सुनो, समझो क्वेश्चन क्या है। मिस्टर एक्स है in Gujarat, gets an order from Mister Y in West Bengal. Gujarat, West Bengal, दिमाग की बत्ती जलनी चाहिए, दो स्टेट इन्वॉल्व है भैया। गुजरात में ऑर्डर वेस्ट बंगाल से हो रहा है। सबर अली, सबर अली, समझो समझो, कुछ घाय मत करो। एक्स goods बेचने वाला है, वाई goods खरीदने वाला है। बेचने वाला स्टेट है गुजरात, खरीदने वाला स्टेट है वेस्ट बंगाल। इतना समझ में आया? अब क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। इस भाई साहब ने mister X in Gujarat gets an order, order मिला है वाई के पास से 18 मार्च को, भाई मेरे को goods चाहिए, इतना इतना goods, ऑर्डर दिया। क्या goods का मूवमेंट हुआ? अभी तक तो नहीं। आगे mister X dispatches the goods, ये सेकेंड पॉइंट नहीं है, उसी का पार्ट है। Mister X dispatches the goods from his, from his permission to his transporter पर, परमिशन प्रीमाइसेस। हाँ वही मैं बोला परमिशन होता है बेटा, इस उम्र में फोन आता है नॉर्मल, साइलेंट कर दो खाली, तेरा उम्र नहीं है ना, बुढ़ापा आया तेरे को। मिस्टर एक्स डिस्पैच, अच्छा अभी आ गया, आगे जवानी में आ गई बेशरम लड़की, ध्यान दे। Mister X dispatches the goods from his premises.
तू इधर ध्यान दे, उन लोग का मत सोच। एक्स ने, हाँ, ये एक्स ने गुड डिस्पैच किया premises to the his transporter premises on twentieth March 22। Chaitali, यहाँ पे goods का मूवमेंट हुआ 20 तारीख को, इसे मूवमेंट ऑफ goods कहते हैं। हाँ जी, हो गया। The transporter initiate the transportation on 22nd March 22 and the goods finally reached the premises of Mr. Y on 26 March 2000. हाँ? यार ये तो बड़ा कौन सा नया ईयर आ गया है। <laughs> आई होप ये ठीक है, होता है ये टाइपिंग है। अब सवाल है what is the time of supply. चलिए अपने पास 3 तारीख है, पहला मैं एक तारीख लिख देता हूं, ठीक है, डेट ऑफ ऑर्डर रिसीव्ड, कौन सी तारीख को ऑर्डर रिसीव हुआ है, ठीक है, हाँ, डेट ऑफ invoice, फिर डेट ऑफ डिस्पैच,
बाईस मार्च।
3 तारीख है। सवाल है what is time of supply, बताओ what is time of supply.
Twenty six.
22, 20, 20, Chaitali से पूछूंगा, मेरे को मालूम है वो रॉन्ग देगी, बोल चैताली, अच्छा राइट देगी, सॉरी, हाँ चैताली 20। Uh, Purva will you focus? No. Anjali confuse. Uh, Keshav बोलेगा थोड़ा सा, अगर रॉन्ग है तो भी चलेगा। केशव 20, 20 क्यों 20?
वो दिन मोमेंट हुआ था।
वेरी गुड। इधर goods का मूवमेंट हुआ, जब goods का मूवमेंट इन्वॉल्व होता है तो time of supply will be date of issue of invoice. अरे बात समझ में आया? तो इस केस में आपको आंसर क्या आ जाएगा, ट्वेंटियथ मार्च 22। अगर आप TXTBOOK रेफर करोगे तो इसका सॉल्यूशन लिखने का तरीका क्या है, सॉल्यूशन में वो लोग पैराग्राफ में लिखते हैं, the removal of the goods occurred on twentieth of March 22, the date of dispatch of the goods from the delivery by the supplier section 2, due date of issue of invoice. ए बहुत भाषण लिखा हुआ है, सिंपल भाषा में उसने बोला है कि 20 मार्च 2022। तो मैं सर इसका सॉल्यूशन कैसे लिखने का वो बताओ। हमने 3 तारीख लिखा, Uh, कौन है Mister X dispatches the goods to Mister Y's premises on 22nd March, sorry, 20th March 22 that involve movement of goods. Hence the time of supply will be date of invoice, that is 20th March 22. Simple.
बस पहले ये तीन लिखने के बाद।
Yes, बस ये आप तीन डेट लिख लिए। अब ये डेट्स का कैटेगरी मैंने डिसाइड किया, date of order receive, date of invoice, date of dispatch, ये तीन चीज दिखा मैंने मेरे लैंग्वेज में लिखा। Date of order, date of invoice, date of dispatch. या सर हमको कैसे समझेगा क्या लिखने का? आपको बेसिक नॉलेज तो चाहिए कि भाई ये तारीख को क्या कहते हैं, ये तारीख को क्या कहते हैं, ये तारीख को क्या कहते हैं। इतना तो आपको भाई 18 तारीख को क्या आया, ऑर्डर आया, तो इस 18 तारीख को मैं क्या बोलूंगा, डेट ऑफ ऑर्डर। भाई मैंने गुड्स इन्वॉल्व बेच दिया, मूवमेंट ऑफ गुड्स आया, जिस दिन भेजूंगा उस दिन बिल भी तो बनाऊंगा ही ना, ऐसे तो भेजूंगा नहीं। तो भाई मैंने गुड्स बेचा तो उसी दिन बिल बनाया रहेगा। फिर ट्रांसपोर्टर इनिशिएटिव ट्रांसपोर्टर को बोला भाई गुड्स निकाल दो, तो गुड्स निकालो, कौन सी तारीख हो गया, 22 तारीख हो गया। अरे बात समझ में आ गया। इसलिए तीन कैटेगरी और मेरा आंसर क्लियर है, पक्का समझा? अभी थियरी से बेटर है। हाँ यही कह रहा हूँ, थियरी एक्सप्लेन करने का मकसद ये होता है कि तुमको एटलीस्ट थोड़ा आइडिया, आप तुमके आंसर देने कैसे लगे कि तुमको थोड़ा सा समझता है इसके लिए। क्लियर है यहाँ तक पक्का? क्या हो गया, क्या हो गया,
क्या है?
क्या बोल रही बेटा? ओ हाँ हाँ लिख दिया मैंने, और बोलो।
बोल रही जो आपने बोला ना अभी, ऐसा उसके बाद वो ऐसा लिख के दे दो।
ठीक, समझा ये। बढ़ते सेकेंड सम की तरफ, देखते सेकेंड सम क्या दिया। सेकेंड सम किसका भाई, ये वाला ये। चलिए, Mister X in Gujarat, Mister X in Gujarat gets an order from Mister Y in West Bengal.
ये वही सब क्यों दिखा रहे हो आप सर?
अलग अलग है, अलग है, नाम एक है मतलब सम एक नहीं रहेगा। मेरे को भी थोड़ा लगा कि इतना मिस्टेक कैसा कर रहे लोग। फिर बत-, Mister X in Gujarat gets an order from Mister Y in West Bengal on 18 March 22 for supply of refrigerator.
नहीं सर, इतना
Mister Y transporter takes the delivery for the said goods from the premises of Mister X on 21st of March 22 and delivered to Mister Y on 26th of March 22. Ascertain the date of removal of goods. Question में पूछा है ascertain date of removal of goods, time of supply नहीं, कौन से तारीख को goods निकल गया है, कौन से तारीख को निकला है भाई, तो इसका आंसर क्या आएगा, date of removal is twenty third of sorry twenty first of March 22। ऐसे क्वेश्चंस आते हैं एग्जाम में Time of Supply के। समझ में आया? चलिए तीसरा क्वेश्चन, इसमें क्या लिखूं मैं?
इसमें
चलो अच्छा है, आगे बढ़े।
यही सर एक सम का लिख के दे दो ना।
ठीक है, सही है,
पूरा क्यों लिखोगे?
चलो ठीक, स्टार्ट करें नेक्स्ट क्वेश्चन में याद है।
अरे तो
मिस्टर राम, क्वेश्चन पूरा है ना। Mister Ram sold goods to Mister Shyam worth rupees 5 lakh. The invoice was issued on 15th of November. The payment was received on 30th November. The goods were supplied on 20th of November. Find the time of supply of goods. अभी मैंने एक चार्ट बनाया था, involve movement of goods, does not involve involve, यार कुछ तो किया अपन ने बराबर। क्या भाई साहब के पास जरा क्या क्या तीन चीजें देख लेते, चलिए देखते हैं क्या है। बताओ कौन से कौन से तारीख से इसके अंदर। पहला है, अ, डेट ऑफ invoice, है या नहीं? डेट ऑफ invoice क्या है जी? 15 नवंबर 22। ए बेटा ध्यान दो, आगे दिया है payment was receive, date of payment क्या है भाई? 30 नवंबर 22। Goods were supplied on 20th November, date of removal कितना है जी? 20 नवंबर 22। पूछा गया है time of supply of the goods. चलिए बताइए time of supply of goods क्या है? 20 नवंबर, ओके। और Time of Supply पूछा, ये बोला एक एक करके। अ, चैतू 20th November, very good.
Twenty eight
Anjali,
अरे वो है ना लाइन से फिर वो है 20
Anjali 20, Nikita 20, Ranjana,
payment का तो
Rupali, बोल रूपाली 20, 20।
अरे
जोसेफ ने 15 बोला है शायद, ठीक है। केशव, केशव 15, कौस्तुभ 15।
मतलब फुल फॉर्म लिखो ना उसका क्या है फिर फर्स्ट
किसका?
date of invoice है।
वाले
डेट ऑफ invoice.
फिफ्टीन है सर।
तो, तो वही हुआ था 50 100%
फिफ्टीन है।
पहली बात क्वेश्चन जब रीड करो तो इसमें देखो मूवमेंट ऑफ goods है, इन्वॉल्व मूवमेंट ऑफ goods है ना।
हाँ।
जब इन्वॉल्व मूवमेंट ऑफ goods होगा तो इस केस में हमेशा date of issuance of invoice, हाँ या नहीं? 15 तारीख, 30 तारीख, 20 तारीख, तो भाई invoice का डेट कौन सा तारीख है? तो मेरा date of time of supply क्या बन जाएगा? 15। अरे समझ में आया? कितना सोचे तुम लोग ने।
मैं सोच रही हूँ ऐसा शॉर्ट फॉर्म
और शो, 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 समझ में आ गया, क्लियर है, पक्का समझ में आया? चलिए थोड़ा सा लेवल अप कर देते। चलिए नेक्स्ट सब पे जाते, क्वेश्चन नंबर Very good. Determine time of supply in the following different scenario where supply involves movement of goods. Supply involve movement of goods. Date of removal दिया हुआ है, date of invoice दिया है, date of goods made available to the recipient and date of payment दिया गया है। चार डेट्स दिए गए अपने को टीओएस फाइंड करने का। What is TOS? Time of supply. Sir solution कैसा? ऐसी चार्ट बनाने का, सेम जैसा क्वेश्चन दिया, एक कॉलम ऐड कर दो TOS, time of supply.
Time
Very good, समझ में आ गया?
same है।
हाँ जी। Date of removal of goods है एक अक्टूबर, invoice बना है दो अक्टूबर, goods made available to the recipient तीन अक्टूबर, date of payment received is fifteenth of November. हमेशा जब मूवमेंट ऑफ goods होगा ना, जब मूवमेंट ऑफ goods होगा तो इसमें रिमूवल और invoice में कंपेयर करने का which ever is earlier. सुनो क्या बोल रहा हूं, मूवमेंट ऑफ goods है तो मूवमेंट ऑफ goods में डेट ऑफ रिमूवल भी है और डेट ऑफ invoice भी है, हाँ या नहीं? डेट ऑफ रिमूवल भी है, डेट ऑफ invoice भी है, तो इन दोनों को कंपेयर करो और दोनों में जो सबसे पहला डेट रहेगा पहले वो एक डेट निकालो, उसको बाकी दो डेट से कंपेयर करेंगे। हम लोग क्या करेंगे, बाकी दो डेट से कंपेयर करेंगे। तो पहले इन दोनों में which ever is earlier first, इसको, इसको कंपेयर करेंगे, ये तो आएगा भी नहीं क्योंकि मूवमेंट ऑफ goods के अंदर या तो invoice आएगा या तो रिमूवल आएगा, तो दोनों में कौन सा डेट पहला है, तो मेरा टीओएस क्या आएगा, फर्स्ट अक्टूबर 22, बैठा दिमाग में। सेकेंड में third first, whichever is earlier, तो फर्स्ट डेट ऑफ invoice, इन तारीख को तो कंसीडर भी नहीं करेंगे। सर 25 नवंबर को payment कर दिया इसने, मेरा कुछ भी कर दिया, अपने को इन दोनों में which ever is earlier consider करना पड़ेगा।
sir वो मोमेंट ऑफ goods नहीं होता।
किधर
क्वेश्चन में मूवमेंट ऑफ goods नहीं होता।
क्वेश्चन में मोमेंट ऑफ goods नहीं होता।
तो डेट ऑफ रिमूवल भी नहीं होता, मूवमेंट आ गया है या तो invoice आ गया तो अजम्पशन भाई अपना मूवमेंट ऑफ goods है, और नहीं रहता तो मैंने आपको दो डेट दिया है payment वाला, आपको याद रहेगा। इन payment में जो सबसे पहला अकाउंट में क्रेडिट हुआ रहेगा उसको अपन कंसीडर करने वाले invoice के साथ, और जो अर्लियर रहेगा वो कंसीडर करेंगे। आएगा सम, समझा? क्लियर? अरे और एक बाकी ना इसके अंदर, चार नवंबर, चार नवंबर, चार नवंबर, छह नवंबर, एक अक्टूबर।
इक्वल है।
देखो यहाँ पे केस क्या हो गया, केस क्या हुआ जरा ध्यान देना। भाई साहब ने payment अक्टूबर में कर दिया है, बराबर, goods छह नवंबर को मिला है, रिमूव हुआ, invoice हुआ 4 नवंबर को, तो दोनों तो इक्वल है, तो 4 नवंबर आएगा। अभी 4 नवंबर को ही मेरा Time of Supply नहीं आएगा, मेरा Time of Supply आएगा डेट ऑफ payment. सर इसमें मूवमेंट तो है, मैंने कहा payment उसने मुझे 4 तारीख को, मतलब चार, चार नहीं क्या 1 तारीख को ही कर दिया था, अक्टूबर में उसने मुझे payment कर दिया, मैंने उसको goods दिया नहीं, मैंने उसको goods कभी दिया 4 तारीख को। इसका मतलब मेरा Time of Supply तो पहले ही हो चुका है। इसको बोलते हैं without involvement of movement of goods, क्योंकि मैंने बिना goods लिए ही payment कर दिया था। इन दोनों केस में वैसा हुआ क्या? नहीं। देखो पहले हमने goods लिया और उसके बाद payment हुआ है, बट इस केस में पहले payment हुआ है, बाद में मूवमेंट ऑफ goods हुआ है। तो ऐसे सिचुएशन में अगर payment पहले हो चुका है तो डेट यानी कि Time of Supply क्या बन जाएगा, payment जब दिया है वही आने वाला है, या तो अकाउंट में जिस दिन क्रेडिट हुआ है वही। मैंने ऑनलाइन ऑर्डर कर दिया, ऑनलाइन ऑर्डर किया मतलब payment कर दिया, payment कर दिया तो मेरा goods तो रेडी हो गया ना मिलने के लिए, तो मेरा Time of Supply उस दिन का बन जाएगा। बात समझा? पक्का? हाँ या नहीं? पक्का समझ रहा है? चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं और एक सम ले लूँ ना, चलेगा ना?
हाँ सर।
पक्का ना? चलिए ठीक है। अ मशीन हैज बीन, देख ले बाबा कौन सा सम है, फिफ्थ वाला, ठीक है। A machine has to be supplied at site. It is done by sourcing of various component from the vendor and assembling the machine at site. The details for the various events are given to you. जरा ध्यान देना, क्या दिया है, एक मशीन है जिसको अपने को सप्लाई करना है एक साइट, मतलब एक जगह पे सप्लाई करना है। It is done by sourcing various component from the vendor and assembling it at a machine site. अपने को मशीन जहाँ पे लगाने का उधर से अपने को अलग-अलग सामान लाना है, फिर जाके उस साइट पे जाके असेंबल करना है, मतलब बनाने का। उसकी डिटेल्स दिए। 17 सितंबर 2022 को purchase order with an advance of 50,000 is received for a goods worth rupees 12 lakhs and the entry duly made in the seller books of account. 17 तारीख को मुझे एक ऑर्डर आता है जिसका मुझे advance payment मिलता है 50,000 का, मेरा ऑर्डर है 12 लाख रुपए का, मतलब 17 तारीख को payment मिला है, बट क्या ये payment पूरा मिला है? नहीं, it is an advance payment. ठीक है। 20 तारीख को, 20 अक्टूबर को मशीन असेंबल हुआ, टेस्ट हुआ और एक्सेप्टेड बाय द बायर हो गया। 23 तारीख को invoice बना दिया, 4 नवंबर को payment मिल गया। What is time of supply? 4 date दिख रहे हैं ना आपको। 17 तारीख को ऑर्डर आया, 20 तारीख को बिल बनाया, 23 तारीख को हमको invoice बनाने मिल गया, 23 तारीख को invoice है ना, 20 तारीख को मशीन बन के रेडी हुआ है, अप्रूवल हो गया है, सब चीज was accepted by the buyer. 23 तारीख को बिल बन गया और 4 नवंबर को payment मिल गया। What is time of supply?
Twenty, twenty three,
Twenty
twenty three, twenty, चैताली ट्वेंटी क्यों?
Machine assembly.
मशीन असेंबल हुआ, ओके ठीक है। और कौस्तुभ ट्वेंटी थ्री क्यों?
बट आया ना मशीन पेमेंट हुआ ना।
क्योंकि बिल बना दिया उस दिन, इसके लिए, ठीक है। और, और आप सोचो सिंपल भाषा, आप, आप ही खुद ही सोचना, फिर बाद में आप डेट डिसाइड करना। मैंने सोचा है कि भाई मेरे को ये प्रोडक्ट बनाने का है, ये पैनल बनाने का है, तो ये पैनल बनाने वाले को मैंने बोला भाई मेरे को तू इधर ही आ और इधर ही बनाने का, बराबर है। आज ठीक है सर, मैं इधर आके इधर आके आपको बनाऊंगा। तो this is my plant site, machine का साइट है जहाँ पे बनने वाला है। अब यहाँ पे सामान सब तो मिलता नहीं है, ये अलग अलग स्टेट से मंगाता है सामान असेंबल करने के लिए, बराबर है। बंदा आया, उसने असेंबल किया, पहले उसने सत्रह तारीख से मेरी बात हुई, मैंने पचास हजार का payment दिया, वो आ गया मेरे पास। बीस तारीख को उसने मेरा, मेरा पैनल जो है वो रेडी करके छोड़ दिया। अब इट वाज रेडी, इसका मतलब goods बन चुका है। मतलब अच्छा ठीक है, मैं तीन दिन बाद payment करता हूँ। मैंने तेईस तारीख को उसको payment किया, मतलब उसने बिल बना के दिया तेईस को, मैंने चार नवंबर को उसको क्या किया, payment दिया, बराबर है। अब सवाल ये है कि कौन सा तारीख will be consider as time of supply.
बीस।
जिस दिन goods मेरे को मिला वही मेरा time of supply होगा ना। Goods कौन सी तारीख को मिला मुझे? बीस तारीख को। सर बिल तेईस को दिया है, मतलब तेईस को दिया, बट मेरा अप्रूवल कौन सी तारीख को हो गया था goods का? बीस को। समझ में आया? तो इस केस में मेरा time of supply क्या बन जाएगा? बीस अक्टूबर ट्वेंटी टू। क्लियर? पक्का? चलिए ठीक है, आज के लिए इतना ही करते हैं। नेक्स्ट लेक्चर में इस, इसका आंसर वही लिखेंगे, from the above the goods was approved, tested at the site and accepted by on twentieth of October, hence the time of supply will be twentieth October twenty-two. ठीक है, नेक्स्ट लेक्चर में और दो तीन सम है वो करेंगे और फिर आगे के सम्स ही करने वाले। प्रैक्टिकल का पार्ट जो था, मतलब थियरी का जो पार्ट था वो रेयर आएगा, जैसे आज मैंने चार्ट एक्सप्लेन किया, वैसे जब नया नया कंसेप्ट लाऊंगा तब छोटा छोटा चार्ट एक्सप्लेन करूंगा, फिर ऐसे ही सम सॉल्व करेंगे। ये ऐसे ही कर रहा हूँ, चलेगा ना? समझ में आ रहा है ना? पक्का? चलिए फिर आज के लिए इतना ही करते हैं। होपफुली आपको वीडियो पसंद आ रहेगा तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, फ्रेंड्स ग्रुप में शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you for watching the video.